Hello students and welcome to our YouTube channel Reejoice Education. आज हम सिक्स्थ चैप्टर ले रहे हैं इट सो हैपेंड बुक का the fight. इस चैप्टर में दो कैरेक्टर्स हैं, एक है रंजी और uh, दूसरा कैरेक्टर है सूरज। ओके, सो रंजी और सूरज uh, की ये स्टोरी है स्टूडेंट्स। चलिए देखते हैं स्टोरी कैसे स्टार्ट होती है। Ranji had been less than a month in Raipur when he discovered the pool in the forest. So Ranji has been less than a month का मतलब है एक महीने आ, से भी कम वो रायपुर में रुका था जब डिस्कवर्ड यानी कि जब उसे पता चला कि एक पूल है फॉरेस्ट में। पूल का मतलब है ता, तालाब। It was the height of summer and his school had not yet opened. Height of summer यानी कि बहुत तेज़ धूप थी और उनका उसका स्कूल अब तक खुला नहीं था, not yet opened. And having as yet made no friends in this semi-hill station, he wandered about a good deal by himself. And having as yet made no friends का मतलब है उसने कोई नए दोस्त नहीं बनाए थे रायपुर में और in this semi hill station, so वो हिल स्टेशन नहीं था, एक सेमी हिल स्टेशन था जहाँ पे वो रुका था। He wandered about a good deal by himself into the hills. Wandered about a good deal मतलब उसने सोचा कि चलो uh, uh, जो हिल्स और फॉरेस्ट है that stretched away interminably on all side. Stretch का मतलब है फैलना, ओके। इंटरबली इंटरमिनेबली का मतलब है एंडलेस। एंडलेस यानी कि सो बेसिकली जो हिल और वो फॉरेस्ट थे वो काफ़ी uh, बड़े थे और काफ़ी स्ट्रेच होके थे on all sides of the town, पूरे टाउन में वो फैल फैल गए थे। It was hot, very hot at that time of the year. काफ़ी गर्मी थी उस टाइम पे। And Ranji walked about in his vest and shorts. तो रंजी ने वेस्ट और शॉर्ट्स पहने थे गर्मी की वजह से। His brown feet white with the chalky dust that flew up from the ground. So his brown feet, um, तो उनकी जो फीट थी uh, वो डस्ट की वजह से काफ़ी चौकी हो गई थी। चौकी का मतलब है गंदी हो गई थी। uh, जो डस्ट ग्राउंड से, धूल जो मिट्टी थी वो ऊपर आ रही थी ग्राउंड से। The earth was parched. Parched का मतलब है हॉट और ड्राई। आपने तो पता होगा समर्स में ज़्यादातर जो लैंड होता है वो काफ़ी ड्राई हो जाता है। The grass brown, the tree listless, hardly stirring, waiting for a cool wind और a refreshing shower of rain. So basically students यहाँ पे कुछ नए वर्ड्स है। द ग्रास वाज ब्राउन, तो ग्रास यूजुअली ग्रीन कलर का होता है लेकिन समर की वजह से वो काफ़ी ब्राउन हो गया था। ओके, देन The trees listless listless का मतलब है शक्तिहीन। तो uh, पेड़ों में भी शक्ति नहीं बची थी क्योंकि काफ़ी ड्राई हो गया था। हार्डली स्टीयरिंग स्टीयरिंग का मतलब है घूमता हुआ। Okay waiting for a cool wind और a refreshing shower of rain और uh, वो क्या वो जो पेड़ पौधे थे वो वेट कर रहे थे बारिश होने का refreshing shower of rain It was on such a day, a hot, tired day, that Ranji found the pool in the forest. So काफ़ी हॉट डे था और काफ़ी टायरिंग डे था जब रंजी ने वो पूल फॉरेस्ट में देखा। The water had a gentle translucency. Translucency का मतलब है स्टूडेंट जब आप पानी देखते हैं और पानी के अंदर का भी जब आपको दिखता है तब वो पानी काफ़ी क्लियर होता है, ट्रांसलूसेंट होता है। Okay, all right. And you could see the smooth round pebbles at the bottom of the pool. तो पानी इतना साफ था कि जो नीचे के पेबल्स, पेबल्स यानी कि पत्थर, जो बॉटम ऑफ the pool, जो पूल के एकदम नीचे थे, वो आप देख पा रहे थे। A small stream emerged from a cluster of rocks to feed the pool. एक छोटी सी नद, नदी का एक छोटा सा हिस्सा था, वो क्लस्टर ऑफ रॉक्स यानी कि बहुत सारे जो पत्थर थे उनके बीच में से एक छोटी सी धारा बह रही थी जो पूल की तरफ जा रही थी। During the monsoon this stream would be a gushing torrent. लेकिन जब मानसून होता था, जब बारिश का टाइम होता था, वो तब वो छोटी सी धारा काफ़ी बढ़ जाती थी। गशिंग टॉरेंट का मतलब है एकदम बड़ी तेज़ धारा बहती थी क्योंकि बारिश होती थी। Cascading down from the hills. Cascading का मतलब है ऊपर से नीचे गिरना, हिल्स से वो ऊपर से नीचे गिरती थी। But during the summer it was barely a trickle. लेकिन समर के टाइम पे क्या था, वो आ, पानी की जो छोटी सी धारा थी वो काफ़ी छोटी हो गई थी क्योंकि बारिश नहीं हो रही थी। ओके स्टूडेंट्स, अब हम अगले पेज पे जाके देखते हैं क्या होता है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम पेज नंबर 46 पे हैं। चलिए देखते हैं स्टोरी आगे कैसे बढ़ती है। However, held the water in the pool and it did not dry up like the pools in the plains. लेकिन वो छोटी सी धारा थी, वो छोटी सी धारा से वो पूल भर जाता था। वो बाकी पूल, बाकी जो पूल उनके आजू बाजू थे उनकी तरह नहीं था, बाकी के पूल्स आजू बाजू के ड्राई हो गए थे। When Ranji saw the pool, he did not hesitate to get into it. Uh, when Ranji ने जब वो पूल देखा, did not hesitate, hesitate का मतलब है उन्होंने यहाँ वहाँ बिल्कुल नहीं देखा, उसे वो पूल के अंदर जाना था। He had often gone swimming alone or with friends when he had lived with his parents in a thirsty town in the middle of the Rajputana desert. तो यहाँ पे ऑथर कह रहे हैं कि वो बहुत ही वो जब वहाँ पे राजपूताना डेजर्ट में पहले अपने पेरेंट्स के साथ रहता था, तब वो स्विमिंग जाते रहता था, अकेले जाता था या अपने फ्रेंड्स के साथ जाता था, ठीक है। There he had known only sticky muddy pools where buffaloes wallowed and women washed clothes. So वहाँ पे क्या था स्टूडेंट, जहाँ पे वो राजपूताना डेजर्ट में रहता था, वहाँ पे जो पूल थे वो काफ़ी स्टिकी, स्टिकी मतलब चिपचिपे, मडी पूल्स, मडी पूल्स यानी कि पूरी मिट्टी से भरे हुए, वेयर बफेलोज वैलोड, वैलोड का मतलब है, आपने देखा होगा बफेलो जब पानी में जाते हैं कितनी गंदा हो जाता है पानी, एंड वुमेन वॉश्ड क्लोथ्स, और वहाँ पे वहाँ की औरतें वो वो पूल में कपड़े धो रही होती है, इसलिए उसे वो चीज़ नहीं पसंद आता। He had never seen a pool like this, so clean and cold and inviting. उस रणजी ने कभी ऐसा पूल नहीं देखा था जो इतना क्लीन हो, कोल्ड हो और इनवाइटिंग। इनवाइटिंग का मतलब है उसे बुला रहा हो। He leapt into the water. Leapt का मतलब है स्टूडेंट्स जंप करना। His limbs were supple, free of any fat, and his dark body glistened in patches of sunlit water. चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स इसका मतलब क्या है। Um, so basically his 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 limbs were supple. Supple का मतलब uh, क्या है स्टूडेंट? सपल का मतलब है लचीले थे। Okay, free of any fat, कोई चमड़ी नहीं थी ज़्यादा उसके पैरों में। And his dark body glistened, glistened का मतलब है चमक रहे थे उसकी body. In patches of sunlit water, patches of sunlit water का मतलब है स्टूडेंट्स वो पानी में काफ़ी ज़्यादा सनलाइट आ रही थी, इस वजह से रंजित जो रणजी थी उनकी बॉडी ग्लो कर रही थी। The next day he came again to quench his body in the cool waters of the forest pool. अगले दिन वो वापस आया to quench his body. Quench का मतलब है बेसिकली क्वेंच का मतलब ये है स्टूडेंट्स कि उन्हें वो चीज़ काफ़ी अच्छी लगी, उनकी उनको वापस से अपनी प्यास बुझानी थी, तो वापस वो वाटर वाटर की तरफ गए, वो पूल की तरफ आए। He was there for almost an hour sliding in and out of the limpid green water. और वो एक घंटे तक वहाँ पे थे। स्लाइडिंग मतलब वहाँ पे वहाँ पे पानी के अंदर बाहर आ रहे थे वो। Limpid green water, limpid green water मतलब स्वच्छ पानी। और lying stretched out in the smooth yellow rocks in the shade of broad leaf sal trees. या या रणजी पानी में रहते थे ज़्यादातर उस एक घंटे में, या फिर lying stretched out. Lying stretched out का मतलब है, आप देख रहे होंगे इस फोटो में इस तरह से वो, अगर वो पूल में नहीं होते थे तो वो बाहर मज़े ले रहे होते थे, येलो रॉक्स के ऊपर अपनी अपने आप को रखे और सनलाइट में नहीं लेकिन आ, एक ट्री के नीचे वो बैठ जाते थे। It was while he lay thus that he noticed another boy standing a little distance away. और जब वो लेटे हुए थे वहाँ पे, तब उन्होंने क्या किया, उन्होंने नोटिस किया कि एक और बॉय, एक और लड़का वहाँ पे तो कुछ ही डिस्टेंस में उन उससे खड़ा है, staring at him in a rather hostile manner.
हॉस्टाइल का मतलब है अच्छी तरह से वो देख नहीं रहा था। जो दूसरा आ, लड़का वहाँ पे खड़ा था वो रंजी को ठीक ठीक नज़र से नहीं देख रहा था। The other boy was little older than Ranji और वो दूसरा लड़का था वो रंजी से थोड़ी उम्र में बड़ा था। Okay taller thick set with a broad nose and thick red lips so काफ़ी टॉल था थिक सेट थिक सेट का मतलब क्या है स्टूडेंट्स थिक सेट का मतलब है कि आ, अच्छी अच्छी खासी बिल्ड थी उसकी। उसकी उसकी जो बॉडी थी वो काफ़ी अच्छी खासी बिल्ड थी। विथ अ ब्रॉड नोज़ और उसका नोज़ काफ़ी बड़ा था एंड थिक रेड लिप्स तो यहाँ पे स्टूडेंट्स वो रंजी डिस्क्राइब कर रहा है कि वो दूसरा बच्चा दिखने में कैसा था। He had only just noticed Ranji, and when Ranji did not say anything, the other, the other called out, What are you doing here, mister? So दोनों बस एक दूसरे को देख ही रहे थे। तब रंजी ने कुछ नहीं कहा लेकिन उस बच्चे ने कहा What are you doing here तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो mister So Ranji, who was prepared to be friendly, was taken aback at the hostility of the other's tone. So Ranji का नेचर काफ़ी फ्रेंडली था लेकिन उनको आ, उनको समझ में नहीं आ रहा था कि वो आ, ऐसे टोन में उनकी आवाज़ में ऐसी ऐसी आवाज़ में क्यों बात कर रहे हैं। हॉस्टिलिटी का मतलब है रूड होना एरोगेंट होना ढंग से बात नहीं करना। I am swimming he replied so Ranji ने कहा कि मैं स्विम कर रहा हूँ। Why don't you join me तुम ज्वाइन क्यों नहीं करते हो मुझे? I always swim alone said the other this is my pool I did not invite you here मैं हमेशा अकेले स्विम करता हूँ और ये मेरा पूल है। मैंने तुम्हें इनवाइट नहीं किया यहाँ पे। The stranger strode up to Ranji who still sat on. Strode up strode up का मतलब क्या है स्टूडेंट्स चले आना। वो स्ट्रेंजर रंजी की तरफ़ चले आया। चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स आगे स्टोरी कैसे बढ़ती है। ओके स्टूडेंट्स अब हम पेज नंबर फोर्टी सेवन पे हैं। Planting his broad feet firmly on the sand said planting his broad feet firmly मतलब उन्होंने अपनी जो अपने जो पैर थे वो उस मिट्टी के अंदर ढसने चालू कर दिए वो स्ट्रेंजर ने। और उसने कहा कि don't you know I am a warrior I don't take replies from villagers like you उन्होंने कहा कि तुम्हें नहीं पता कि मैं एक वॉरियर हूँ और मैं एक विलेजर से रिप्लाई नहीं लेता हूँ किसी भी चीज़ का। ठीक है? और वो ऐसे पोजीशन में खड़ा था स्टूडेंट कि उसे एक ही बार में इसको, इस चीज़ को निपटाना है। So you like to fight with villagers said Ranji so Ranji ने कहा कि तुम्हें विलेजर से फाइट करना पसंद है? Well I am not a villager I am a fighter Ranji ने कहा, मैं एक मैं एक विलेजर नहीं हूँ, मैं एक फाइटर हूँ। I am a warrior I am a fighter so वो स्ट्रेंजर ने कहा कि मैं वॉरियर हूँ। रंजी ने कहा कि मैं फाइटर हूँ। They had reached an impasse impasse यानी कि ऐसी जगह जहाँ पे जिसका कोई एंड नहीं है। वो दोनों आर्ग्यू कर रहे थे। One had said he was a warrior the other had proclaimed himself as a fighter एक कहता था कि वो एक वॉरियर है और दूसरा कह रहा था कि वो एक फाइटर है। प्रोक्लेम का मतलब है खुद से ही चीज़ें कहना।
There was little else that could be said और कुछ भी था जहाँ जो बोला जा सकता था, लेकिन वो उसी चीज़ पे अड़े हुए थे। You understand that I am a warrior said the stranger तुम समझते हो कि मैं एक वॉरियर हूँ? वो स्ट्रेंजर ने कहा रणजी से feeling that perhaps this information had not penetrated Ranji's head और वो स्ट्रेंजर को लग रहा था कि शायद ये जो इन्फॉर्मेशन मैं दे रहा हूँ, वो शायद से पेनिट्रेटेड पेनिट्रेटेड का मतलब है दिमाग में घुसना। वो रणजी के दिमाग में चीज़ें घुस रही या नहीं घुस रही थी? I have heard you say it three times replied Ranji मैंने सुना तुमने तीन बार ये सेम चीज़ कही। Then why you not running away फिर तुम भाग क्यों नहीं रहे हो यहाँ से? I am wanting for you to run away Ranji ने कहा, मैं चाहता हूँ कि तुम भागो यहाँ से। I will have to beat you मुझे तुम्हें मारना पड़ेगा said the stranger assuming a violent attitude showing Ranji the palm of his hand और जब वो स्ट्रेंजर ने कहा I will have to beat you उसने एक वॉयलेंट एटीट्यूड दिखाया, यानी कि एग्रेसिव बिहेवियर दिखाया रणजी के प्रति, और उसने अपना पाम दिखाया हाथ का, ये बताते हुए कि मैं अभी तुम्हें मारूँगा। I am waiting to see you do that said Ranji Ranji ने कहा, मैं वेट कर रहा हूँ, तुम कब करोगे ये चीज़? You will see me do it said the other boy तुम देखोगे मैं ये कब करता हूँ। स्ट्रेंजर ने कहा। Ranji waited the other boy made a strange hissing sound so Ranji वहाँ वेट कर रहा था और जो स्ट्रेंजर था उसने एक अजीब सी आवाज़ हिसिंग का मतलब है, आपने देखा होगा सांप कैसे हिस करते हैं, सांप के मुँह से जो आवाज़ निकलती है वैसी आवाज़ उस स्ट्रेंजर ने निकालने की कोशिश की। They started they stared each other in the eye for almost a minute एक मिनट तक वो एक दूसरे को घूरते रहे। स्टेड का मतलब है स्टूडेंट्स घूरना। For almost a minute. Then the warrior slapped Ranji across the face with all the force he could muster. वो जो वॉरियर था, जो स्ट्रेंजर था, उसने क्या किया? रणजी को खींच के थप्पड़ मारा। जितना भी फोर्स था उतना सारा फोर्स उसने लगाया। रणजी स्टैगर्ड। स्टैगर्ड का मतलब क्या है स्टूडेंट्स? स्टैगर्ड का मतलब है लड़खड़ाना। सो रणजी वहाँ पे लड़खड़ा गया, फीलिंग क्वाइट डिजी। डिजी का मतलब है उसे थोड़ी चक्कर आने लग गई। There were thick red finger marks on his cheek. So जब वो स्ट्रेंजर ने रणजी को uh, रणजी को थप्पड़ मारा तो उसके फेस पे रेड फिंगर के मार्क्स आ गए थे, उनके उसके चीक पे रेड फिंगर के मार्क्स आ गए थे। There you are exclaimed his assailant, will you be off now? So उसने कहा अब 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 समझ में आया तुम्हें, ठीक है। असैलेंट का मतलब है अटैकर, आक्रमणकारी। सो, जब um, उसने कहा कि अब समझ में आया तुम्हें, अब तुम यहाँ से जाओगे, will you be off now? For answer Ranji swung his arm up and pushed a hard bony fist into the other's face. So Ranji भी वहाँ पे रुका नहीं, उसने अपना हाथ ऊपर उठाया और उसे जोर से पुश किया। Bony fist into the other's face. Bony fist का मतलब क्या है स्टूडेंट्स? अपनी अपनी कोनी से उसको मारा। Okay, And then they were at each other's throats swaying on the rock. Each other's throats का मतलब है उन दोनों का झगड़ा, मारपीट चालू हो गई। स्वेइंग ऑन द रॉक का मतलब है वहाँ पे जहाँ पे बड़े बड़े रॉक्स रखे हुए थे, पत्थर रखे हुए थे, वहाँ पे इनका झगड़ा चालू हो गया। Tumbling on the sand rolling over and over tumbling का मतलब है गोल गोल घूमना। रेत पे एक दूसरे को मार के गोल गोल घूम रहे थे rolling over and over their legs and arms locked in a desperate violent struggle और उनके हाथ और पैर लॉक हो गए थे एक दूसरे में स्टूडेंट्स और काफ़ी वायलेंट बिहेवियर दिख रहा था दोनों का। Gasping and cursing clawing and slapping gasping and gasping का मतलब है लंबी लंबी साँसें लेना। ओके क्लॉइंग का मतलब है नोचना। ओके सो कर्स भी कर रहे थे। कर्सिंग का मतलब है एक दूसरे के बारे में बुरा बोलना और क्लॉइंग का मतलब है स्टूडेंट्स नोचना। And slapping they rolled into the shallows of the pool shallows of the pool का मतलब है सो uh, एक छोटी सी जगह है होती है पूल के यहाँ पे जहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा भीड़ नहीं होती और ज़्यादा पानी गहरा भी नहीं होता। वहाँ पर वो दोनों रोल करते हुए चले गए। Even in the water the fight continued as so पानी में भी उनकी फ़ाइट चलती रही स्टूडेंट्स ठीक है? स्प्लटरिंग स्प्लटरिंग का मतलब है तेज़ी से बोलना। And covered with mud they grope for each other's head and throat तो उन्होंने पूरे मड से कवर हो चुके थे, लेकिन they groped for each other's head grope का मतलब है खोज। उन्होंने एक दूसरे की का सर ढूँढने की कोशिश की और उनका गला पकड़ने की कोशिश की। चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स आगे क्या होता है। ओके स्टूडेंट्स अब हम पेज नंबर 48 पे है। Five minutes of frenzied frenzied का मतलब क्या है स्टूडेंट्स पागल। अनसाइंटिफिक स्ट्रगल अनसाइंटिफिक स्ट्रगल का मतलब है दोनों एक दूसरे को इतना मारपीट चल रही थी कि समझ में नहीं आ रहा था कि आगे क्या होगा। Neither boy had emerged victorious neither boy had emerged victorious माने दोनों में से कोई भी ना जीता। ओके विक्टोरियस यानी कि जीतना। Their bodies heaving with exhaustion heaving का मतलब है भारी हो गई थी और एग्जॉशन का मतलब है बहुत ज़्यादा थक जाना। Okay they stood back from each other making tremendous effort to speak दोनों ने एक दूसरे को अब पीछे, खुद को पीछे ढकेला और making tremendous effort to speak और दोनों काफ़ी ज़्यादा हाँफ रहे थे लंबी लंबी साँसें ले रहे थे, इस वजह से उनको बात करने नहीं हो रहा था। Now now do you realise I am a warrior gasped the stranger उस स्ट्रेंजर ने कहा, अभी तुम्हें समझ में आया कि मैं एक वॉरियर हूँ? Do you know I am a fighter said Ranji with difficulty तुम्हें पता है कि मैं एक फाइटर हूँ? रंजी ने कहा। They gave a moment's consideration to each other's answers, and in that moment of silence, there was only their heavy breathing and the rapid beating of their hearts. तो उन्होंने क्या किया? जब इन्होंने ये चीज़ें बात कही, उन्होंने एक लंबी सी सांस ली और वेट कर रहे थे कि सामने वाला कुछ बोलेगा। लेकिन क्या हुआ था, उनकी हैवी ब्रीदिंग की वजह से और उनकी, उनके हार्ट बीट भी काफ़ी तेज़ हो गई थी, इसलिए दोनों में से कोई बोल नहीं रहा था। तो एक मिनट का साइलेंस हो गया था वहाँ पे।
Then you will not leave the pool said the warrior. Warrior ने कहा तो तुम पूल नहीं छोड़ोगे? रंजी ने कहा मैं नहीं छोड़ूँगा, I will not leave it. Then we shall have to continue the fight said the other. Then अपने को fight वापस से कंटिन्यू करना पड़ेगा। All right said Ranji. But neither boy moved neither took the initiative. लेकिन कोई वहाँ से मूव होने को रेडी नहीं था, किसी ने इनिशिएटिव भी नहीं लिया मूव होने का। The warrior had an inspiration. We will continue the fight tomorrow. Inspiration यानी कि एक नई आइडिया। उसने कहा कि हम ये fight कल कंटिन्यू करेंगे। चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स कहानी आगे कैसे बढ़ती है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम पेज नंबर 49 पे है। Come here again tomorrow, we will continue this fight and I will not show you mercy as I have done today. तो वो स्ट्रेंजर ने कहा कि वापस कल आओ, हम लोग ये fight को कंटिन्यू करेंगे और मैं तुम्हें मर्सी, दया नहीं दिखाऊँगा जैसे मैंने तुम्हें आज दिखाई। रंजी ने कहा I will come tomorrow, I will be ready for you. They turn from each other then and going to the respective rocks. तो वो दोनों एक दूसरे के रॉक के यहाँ पे चले गए जहाँ पे उसके कपड़े, जहाँ पे कपड़े रखे गए थे। उन्होंने अपने कपड़े पहने and left for the forest by different routes. और वो फॉरेस्ट से वहाँ चले गए अपने अपने घर। ओके, सो स्टूडेंट्स चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। Okay. When Ranji got home, he found it difficult to explain the cuts and bruises that showed on his face. जब रंजी घर पहुँचे तब उनको काफ़ी डिफ़िकल्टी हो रही थी समझाने के लिए कि उनके फेस पे कट्स और ब्रूजेस, मतलब जो निशान fight में हुए थे उसे कट्स एंड ब्रूजेस कहते हैं, जो जो घाव पहुँचे थे उसे कट्स एंड ब्रूजेस कहते हैं। That showed on his face, legs and arms. It was difficult to conceal the fact that he had been in an unusually violent fight. बहुत डिफ़िकल्ट था समझाना, टू कंसील, कंसील का मतलब क्या है स्टूडेंट्स, छिपाना, कि वो काफ़ी अनयूजुअली वायलेंट fight किसी से करके आए थे। अनयूजुअली वायलेंट fight का मतलब है जो वो एक्सपेक्टेड नहीं था fight होना। And his mother insisted on his staying at home for the rest of the day. उनकी माँ ने कहा, इंसिस्टेड मतलब उसे सुझाव दिया कि तुम घर ही रुको आज, कहीं बाहर मत निकलो। That evening though he slipped out of the house and went to the bazaar. और उसी शाम वो अपने घर से निकला और वो बाज़ार चला गया। Where he found comfort and solace in a bottle of vividly colored lemonade. Found comfort and solace का मतलब है कि वो इतना थका हुआ था कि उसे एक बॉटल, एक बहुत ही प्यारी vividly colored lemonade, vividly colored मतलब तरह तरह के कलर की हुई एक बॉटल थी स्टूडेंट्स, उसमें उसे शांति मिल रही थी देख के। And a banana leaf full of hot sweet jalebis, और एक बनाना लीफ पे एक hot, hot and sweet jalebis उसने, uh, उसने पाई। He had just finished the lemonade when he saw his adversary coming down the road. उसने जस्ट वो लेमनेड फिनिश ही किया था, उसने देखा कि वो स्ट्रेंजर, एडवर्सरी यानी कि उसका दुश्मन, आ, उसके सामने से आ रहा है। His first Impulse was to turn away and look elsewhere. First impulse यानी कि पहला रिएक्शन उनका था कि टर्न अवे, उल्टा टर्न होके कहीं और देखना। ये second to throw the lemonade bottle at his enemy, और दूसरा उस इंटेंशन uh, था कि जो लेमनेड का बॉटल था वो उसके ऊपर फेंक दे। बट he did neither, उसने वो दोनों में से कुछ भी नहीं किया। ओके स्टूडेंट, चलिए देखते हैं स्टोरी आगे कैसे बढ़ती है। ओके स्टूडेंट, चलिए स्टोरी आगे कैसे बढ़ती है देखिए। Uh, these things instead he stood his ground and scolded at his passing adversary. तो uh, uh, उसको इच्छा, रणजी की इच्छा हो रही थी कि वो लेमनेड uh, फेंक के मारे, लेकिन उसने क्या किया, स्कोल्डेड। स्कोल्डेड का मतलब है ऊँची आवाज़ से बात करना, और गुस्से से देखा उसने उसकी एनिमी की तरफ। And the warrior said nothing either but scowled back with equal ferocity. उसने भी क्या किया, उसने भी गुस्से से देखा रणजी की तरफ विद इक्वल फेरोसिटी। फेरोसिटी का मतलब है क्रोध। The next day was as hot as the previous one. अगला दिन भी उतना ही हॉट था जितना पहले का था। Ranji felt weak and lazy and not at all eager for a fight. Ranji को काफ़ी वीक फील हो रहा था और लेजी भी फील हो रहा था किसी से फाइट करने के लिए। His body was stiff and sore after the previous day's encounter. ठीक है, स्टिफ का मतलब है स्टूडेंट्स रिजिड, सख्त हो गई थी, और सोर का मतलब है उसकी बॉडी दुख, पेन भी कर रही थी आफ्टर, क्योंकि वो काफ़ी प्रीवियस डे जो मार्कआउट हुई थी वो काफ़ी दर्दनीय थी। But he could not refuse the challenge, लेकिन वो चैलेंज रिफ्यूज़ भी नहीं कर सकता था। Not to turn up at the pool would be an acknowledgement of defeat, और अगर वो पूल नहीं जाता अगले दिन तो वो एक्नॉलेजमेंट ऑफ डिफीट का मतलब है स्टूडेंट्स, तो वो ये बता देता, ये स्वीकृति हो जाती उसकी कि हाँ उसने हार मान ली है, जो वो कतई नहीं चाहता था। From the way he felt just then he knew he would be beaten in another fight. और उस रणजी को अंदर से फीलिंग आ रही थी कि मुझे जिस तरह से वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे उनका एक दूसरा फाइट ज़रूर होने वाला है। But he could not acquiesce in his own defeat, लेकिन वो खुद मानने को तैयार नहीं था। स्टूडेंट्स एक्विसेंस का मतलब है चुपचाप स्वीकार करने को रेडी नहीं था खुद की डिफीट, हार को। He must defy his enemy to the last, और वो चाहता था कि वो अपने एनिमी को डिफाई करे। डिफाई मतलब हरा दे। और आउटविट हिम, आउटविट का मतलब है ऐसे पोजीशन पे रखे स्टूडेंट जहाँ पे वो वापस किसी से फाइट ना करे। For only then could he gain his respect, तब जाके ही वो अपनी खुद की रिस्पेक्ट, रणजी अपनी खुद की रिस्पेक्ट कमा सकता था। If he surrendered now he would be beaten for all the time, अगर उसने अभी सरेंडर कर दिया तो वो फॉर एवर तक मार खाता रहेगा। But to fight and be beaten today left him free to fight and be beaten again. लेकिन आज जो फाइट करता था आज जो fight करना, आज जो fight उसने की थी that let him free to fight and be beaten again उससे उसको काफ़ी प्रोत्साहन मिला था कि एक और बार उससे लड़ झगड़े। As long as he fought he had a right to the pool in the forest उसको लग रहा था कि जब तक वो fight करेगा, तब तक उसकी राइट है वो पूल पे जाने की। चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं आगे क्या होता है। ओके स्टूडेंट्स अब हम पेज नंबर फिफ्टी वन पे हैं। चलिए देखते हैं स्टोरी आगे कैसे बढ़ती है। He was half hoping that the warrior would have forgotten the challenge और जो वो सिर्फ होप कर रहा था रणजी कि वो जो स्ट्रेंजर है वो भूल चुका होगा अपनी fight के बारे में। But these hopes were dashed when he saw his opponent sitting लेकिन उसके जो वो होप थे वो डैश डैश मतलब टूट गए थे जब उसने अपने ओपोनेंट को uh, दूसरी तरफ देखा stripped to the waist strip to the waist मतलब उसने ऊपर कुछ पहना नहीं था। ऑन यानी कि कोई टी शर्ट या कोई बनियान या कोई वेस्ट नहीं पहना था। On a rock on the other side of the pool लेकिन वो दूसरी रॉक पे बैठा था और other side of the pool other side of the pool मतलब दूसरी तरफ था पूल के। The warrior was rubbing oil on his body वो वॉरियर अपने बॉडी पे ऑयल रब कर रहा था। He saw Ranji beneath the sal trees and called a challenge across the waters of the pool. उसने रणजी को बिनी एक सॉल ट्री के बिनीत बिनीत मतलब नीचे देखा और called a challenge called a challenge मतलब उसे चैलेंज किया कि तुम यहाँ पे आ जाओ। Come over on the side and fight उसने कहा, यहाँ आ जाओ, चलो fight करते हैं। But Ranji was not going to submit to any conditions laid down by his opponent लेकिन रणजी सुनने वालों में से नहीं था। सबमिट टू एनी कंडीशंस का मतलब है वो सामने वाले की थोड़ी सुनेगा और वो भी उसके ओपोनेंट की। Come this side and fight he shouted तो उसने कहा तुम ये यहाँ पे आके fight करो मुझसे with equal vigour equal vigour का मतलब है आ, उसी जोश के साथ। Swim across and fight me here called the other तो वो स्ट्रेंजर ने कहा तुम यहाँ पे आके मुझसे fight करो और perhaps you can not swim the length of this pool या फिर तुम्हें शायद से स्विमिंग आती नहीं है। But Ranji could have swum the length of the pool a dozen times without tiring लेकिन रणजी एक डजन टाइम्स डजन टाइम्स वो आ जा सकता था। इतनी उसमें स्ट्रेंथ थी और वो विदाउट टायरिंग वो थक भी नहीं जाता था। And here he would show the warrior his superiority और यहाँ पे वो वॉरियर को अपनी सुपीरियोरिटी सुपीरियोरिटी का मतलब है स्टूडेंट्स अब आ, वो वो वॉरियर से कितना बड़ा है वो दिखाना चाहता था। So slipping out of his vest he dived straight into the water slipping out of his vest का मतलब है स्टूडेंट्स उसने अपना टी शर्ट या वेस्ट जो पहना था बनियान निकाली और he dived into the water उसने छलांग लगाई पानी के अंदर। Cutting through it like a knife cutting through it like a knife का मतलब है जैसे उसने छलांग लगाई वो इतनी तेज़ी से लगाई ऐसा लग रहा था कि आ, एक छुरी चल रही है।
And surfaced with hardly a splash. Surfaced with hardly a splash का मतलब है पानी ऊपर उड़ा ही नहीं ज़्यादा जब रंजी ने पूल में छलांग लगाई। The warrior's mouth hung open in amazement. Hung open in amazement का मतलब है ये चीज़ देख के वॉरियर का मुंह खुला का खुला रह गया। You can dive, he explained. तुम छलांग मार सकते हो? It is easy, said Ranji. Ranji ने कहा काफ़ी ईजी है। Treading water, waiting for a further challenge, can't you dive? फिर रंजी ने कहा तुम डाइव नहीं कर सकते। ट्रेडिंग, ट्रेडिंग का मतलब है पानी में चलना। No, said the other, I jump straight in, but if you will tell me how, I will make a dive. नहीं, मैं सीधा जंप करता हूँ पानी में, लेकिन तुम मुझे बता सकते हो तो मैं डाइव कैसे कर सकता हूँ इसके अंदर। It is easy, said Ranji. Stand on the rock, stretch your arms out and allow your feet, head to displace, display your feet. तो उसने कहा काफ़ी इजी है, एक रॉक पे खड़े हो जाओ, अपने आर्म्स को ऊपर स्ट्रेच करो, अपने हाथ को ऊपर स्ट्रेच करो and allow your head to displace your feet, और अपना जो सर है वो पानी की तरफ रखना। The warrior stood up stiff and straight. Warrior वहाँ से खड़ा हो गया, उसकी बॉडी काफ़ी स्टिफ थी और, uh, स्ट्रेट एकदम खड़ा हो गया। स्ट्रेच्ड आउट his arm, उसने अपने आर्म्स को स्ट्रेच किया and threw himself into the water. और threw himself into the water का मतलब है अपने आप को पानी में फेंक दिया। He landed flat on his belly with a crash that sent the birds screaming out of the trees. He landed flat on his belly का मतलब है स्टूडेंट्स, जैसे उसने अपने आप को पानी की तरफ फेंक, फेंक दिया तब वो पेट के बल गिरा। बेली का मतलब है पेट। With a crash that sent the bird screaming out of the trees. इतनी ज़ोर से आवाज़ आई कि बर्ड्स वहाँ पे डर गए थे जो पेड़ पे बैठे थे। Ranji dissolved into laughter. Dissolved का मतलब है वो, अ, रंजी ये देख के काफ़ी ज़्यादा, अ, हंसने लग गया कि वो स्ट्रेंजर को छलांग मारने भी नहीं आती। डिसॉल्व का मतलब है वहाँ पे, सो यहाँ पे डिसॉल्व का मतलब है कि वो एकदम फूट फूट के हंसने लग गया। चलिए देखते हैं स्टोरी आगे कैसे बढ़ती है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम पेज नंबर 52 पे हैं। Are you trying to empty the pool? He asked as the warrior came to the surface spouting water like a small whale. तो रंजी ने कहा, तुम ये पूरा पूल का पानी खाली करना चाहते हो क्या? ठीक है, क्योंकि spouting water like a small whale का मतलब है पानी, सो जो, जो वॉरियर था उसने क्या किया, उसने जब छलांग लगाई तब वो आ, पेट के बल गिरा और वो तुरंत वहाँ से खड़ा हो गया। तो खड़ा होते ही वो पूरा पानी छिड़कने लग गया यहाँ वहाँ पे। Wasn't it good? Asked the boy, evidently proud of his feat. तो आ, क्या ये सही नहीं था, वो बॉय ने पूछा।
Proud of his feat का मतलब है स्पेशल स्किल उसको लगा कि उसने काफ़ी बढ़िया जंप लगाई। Not very good said Ranji you should have more practice see I will do it again Ranji ने कहा not very good तुम्हें प्रैक्टिस की ज़रूरत है। चलो मैं तुम्हें फिर से करके बताता हूँ। And putting himself up in on a rock he executed another perfect dive और अपने आप को वो रॉक पे ले गया रणजी और एग्जीक्यूटेड अनदर परफेक्ट डाइव का मतलब है एकदम अच्छे से उसने वो डाइव को जिस तरह से पहले प्लान किया था, वैसे ही उसने एक परफेक्ट सी डाइव लगाई। The other boy waited for him to come up but swimming under water Ranji circled him and came up upon him from behind जो जो दूसरा जो स्ट्रेंजर था, वो वेट कर रहा था कि रणजी अब कब ऊपर आएगा बट स्विमिंग अंडर वाटर लेकिन रणजी काफ़ी अंडर वाटर चला गया था और रणजी ने क्या किया, रणजी उसके इर्द गिर्द घूम रहा था अंडर वाटर और उनके पीछे से वो आ टपका। Okay how did you do that asked the astonished youth कैसे कर लिया तुमने ऐसे? एस्टोनिश का मतलब है अचंभित होना। उस पर रणजी ने कहा can't you swim under water asked Ranji तुम्हें अंडर वाटर स्विमिंग नहीं आती? No but I will try फिर उन्होंने कहा ओके बट मैं ट्राई कर सकता हूँ। The warrior made a tremendous effort to plunge into the bottom of the pool so warrior tremendous effort का मतलब है बहुत मेहनत की उन्होंने plunge into the bottom of the pool plunge मतलब uh, कूदना। Uh, और उसने अंडर वाटर जाने की काफ़ी कोशिश की and indeed he thought he had gone right down और उसे लगा कि वो अंदर चला गया है though his bottom like a duck remain though his bottom like a duck's remained above surface लेकिन फिर भी वो नाकामयाब रहा, वो फिर भी अबव सरफेस अबव सरफेस यानी पानी के ऊपर ही था, वो अंदर नहीं जा पा रहा था। Ranji however did not discourage him Ranji did not discourage him का मतलब है उसने उसका साहस नहीं तोड़ा, वो स्ट्रेंजर का। It was not bad he said but you need a lot of practice उसने कहा, ठीक, ये काफ़ी अच्छा था, पर तुम्हें प्रैक्टिस की ज़रूरत है। Will you teach me asked his enemy तुम मुझे सिखाओगे? If you like I will teach you Ranji ने कहा, अगर तुम्हें ठीक लगे, मैं सिखा दूँगा। You must teach me if you do not teach me I will beat you will you come here every day and teach me तुम्हें मुझे सिखाना ही पड़ेगा। अगर तुम नहीं सिखाओगे तो मैं तुम्हें मारूँगा। तुम यहाँ पे रोज़ आओगे मुझे सिखाने के लिए? तो उस पर रणजी ने कहा if you like said Ranji they had pulled themselves out of the water and were sitting side by side on a smooth grey rock. Ranji ने कहा श्योर अगर तुम्हें पसंद है तो मैं आऊँगा। तो उन्होंने अपने आप को पुल्ड देमसेल्व्स आउट का मतलब है अपने आप को पानी से बाहर निकाला और वो एक रॉक स्मूथ ग्रे रॉक पे आके बैठ गए। My name is Suraj said the warrior what is yours तो वो जो स्ट्रेंजर का नाम सूरज था तो उसने रणजी से अपना नाम पूछा। It is Ranji.
I am strong, am I not? Asked Suraj, bending his arm so that a ball of muscle stood up, stretching the white of his flesh. तो सूरज ने कहा मैं स्ट्रांग नहीं हूँ क्या? और उसने अपना आर्म जो है वो नीचे बेंड किया और जैसे उसने अपना आर्म नीचे बेंड किया उसने अपनी मसल दिखानी चाहिए सूरज रंजी को। Okay you are strong said Ranji you are a real पहलवान। रंजी ने कहा तुम काफ़ी स्ट्रांग हो तुम एक पहलवान के जैसे हो। One day I will be the world's champion wrestler said Suraj. सूरज ने कहा एक दिन मैं एक वर्ल्ड चैम्पियन रेसलर बनने वाला हूँ बनना चाहता हूँ। Slapping his thigh slapping his thighs मतलब अपनी थाई के ऊपर उसने ज़ोर से मारा खुद की थाई के ऊपर which shook with the impact of his hand. He looked critically at Ranji's hard thin body. उसने रंजी की बॉडी की तरफ देखा क्रिटिकली मतलब बड़ी ध्यान से उसकी वो काफ़ी थिन था काफ़ी पतला था। You are quite strong yourself he conceded. उसने कहा कि तुम खुद काफ़ी स्ट्रांग हो। कंसीडेड का मतलब है एडमिट करना। ये उसने उन, उन्होंने एडमिट किया कि तुम भी काफ़ी स्ट्रांग हो। But you are too bony लेकिन तुम काफ़ी बोनी हो तुम्हारी बॉडी पे ज़्यादा मांस नहीं है तुम काफ़ी स्किनी हो। I know you people do not eat enough मुझे पता है तुम ज़्यादा तुम लोग ज़्यादा खाते नहीं हो। You must come and have your food with me I drink one seer of milk every day तुम तुम मेरे साथ चलो और मेरे घर पे खाना खाओ। आई एक मैं one seer of milk seer का मतलब है students one litre of milk every day. We have got our own cow हमारी खुद की एक गाय है। ओके चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स कहानी आगे कैसे बढ़ती है। ओके स्टूडेंट्स अब हम पेज नंबर 53 पे हैं। So if you be my friend and I will make you a पहलवान लाइक मी। सो सूरज ने कहा अगर तुम मेरे दोस्त बनोगे मैं तुम्हें मेरी तरह एक पहलवान बनाऊंगा। I know if you teach me to dive and swim under water I will make you a पहलवान। That is fair isn't it? और फिर उन्होंने कहा और फिर रंजी ने कहा अगर तुम मुझे डाइव और I am sorry सूरज ने कहा कि तुम मुझे डाइव और स्विम अंडर वाटर सिखा दोगे तो तो मैं तुम्हें पहलवान तो बना ही सकता हूँ करेक्ट? ये तो एक फेयर डील है। That is fair that is fair Ranji ने कहा। तो he doubted if he was getting the better of the exchange लेकिन फिर भी रंजी को डाउट हो रहा था कि ये सही एक्सचेंज है या नहीं। सही एक्सचेंज है का मतलब स्टूडेंट्स रंजी को डाउट हो रहा था कि ये सही चीज़ है या नहीं कि वो मुझे पहलवान बनना सिखाए और मैं उसे स्विमिंग सिखाऊं। Suraj put his arm around the younger boy and said we are friends now. Yes Suraj ने अपना एक आर्म रंजी के ऊपर डाला और कहा हाँ अभी हम दोस्त हैं बराबर। They looked at each other with honest unflinching eyes. तो उन्होंने एक दूसरे की तरफ एकदम ऑनेस्टी से देखा और अनफ्लिंचिंग का मतलब है अपलक, बिना पल के झकाए, बिना पल के झुकाए देखा। And in that moment love and understanding were born और दोनों के बीच काफ़ी प्यार और दोस्ती हो गई थी। We are friends said Ranji. Ranji ने कहा हाँ हम दोस्त हैं अभी। The birds had settled again in their branches. Settle का मतलब है स्टूडेंट्स बैठ जाना। तो बर्ड्स वापस अपने ब्रांचेस पे आके बैठ गए थे। And the pool was quiet and limpid in the shades of the sal trees. और पूल भी काफ़ी क्वाइट था, शांत था और भरा हुआ था। Okay, it is our pool said Suraj. Suraj ने कहा अभी ये हमारा पूल है। Nobody else can come here without our permission, would you dare? और यहाँ पे कोई आ नहीं सकता विदाउट अपनी परमिशन के। Who would dare, who would dare said Ranji. Ranji ने कहा किसकी हिम्मत हो सकती है। Smiling with the knowledge that he had won the day. और रंजी ने एक लंबी सी स्माइल की क्योंकि उसे पता था कि उसने उस सूरज को जीत लिया है। ये स्टोरी है स्टूडेंट्स रस्किन बॉन्ड ने लिखी हुई। Thank you.